राश्वीति से जुड़ी हर ख़बर चाहिए तो सब्सक्राइब करें और साथ ही वेल आइकन को प्रेस करें लेटिस न्यूस सबसे पहले पाने के लिए गुरु पूर्णिमा पर खंडग्रास चंद्रग्रहन लग रहा है इसके चलते 12 राश्यों के जातकों पर प्रभाव पढ़ सकता है जोतिशाचारी विमल जैन ने बताया कि जिन जातकों कोश्योनी ग्रह की अड़ाईया और साड़ी साती हो उन्हें ग्रहन काल में विशेश सावधानी बरतनी चाहिए साथ ही चंद्रक्रहन से सम्मंदित मंत्र का मानसिक जाप करें तथा अपने इष्ट देवी देवताओं की आराधना करें जानिए चंद्रक्रहन से 12 राश्यों के जातकों पर क्या प्रभाव पढ़ने वाला है मेश राशी की बात करें तो मेश राशी के जातकों के कारियों में बाधा आएगी क्रोध की अधिक्ता रहेगी और दामपत्य जीवन में कटुता आएगी आये में निउन्ता और योजना पूर्ती में बाधा होगी साथ ही यात्रा निराशा जर्रक होगी व्रिशब राशी के जातकों के नवीन कार्यों की योजना बनेगी प्रगती का मार्ग प्रशस्थ होगा, धन का लाप और जीवन में मधुरता आएगी आरोग्य का सुख प्राप्थ होगा, मान प्रतिष्ठा में व्रिद्धी होगी मिथुन राशी के जातकों पर चंद्र ग्रहन का दुश प्रभाव पड़ेगा ग्रहस्तिती निराशा जनक रहेगी, विचारों में उग्रता रहेगी जीवन साथी से कष्ट मिलेगा और समस्याव से परिशानी होगी आशाय अधूरी रह जाएंगी, आत्मे विश्वास में कमी होगी कल्क राशी के जातकों को कार्य विवस्था में निराशा होगी पश्ट वादिता आपके लिए घातक साबित हो सकती है स्वास्त प्रतिकूल रहेगा वाहन से कश्ट मिलने की संभावना है इसलिए समहल कर वाहन चलाए वाद विवाद से हानी होगी और मित्रों से अनबन बनेगी सिंग राशी के लोगों की नव योजना अधूरी रहेगी धन का भाव होगा जिससे विचारों में उगरत आएगी वाद विवाद की आशंका और कारियों में उदासी इंता बनी रहेगी दुरगटना की संभावना है कन्या राशी के जातकों के लिए ये चंद्र ग्रहन शुपकर होगा भागय में उन्नती का मार्ग प्रशस्थ होगा आरों के सुथ प्राप्थ होगा जीवन साती से सामन जस्य बना रहेगा यात्रा की संभावना बन सकती है बहुत एक शंपता का विकास होगा तुला राशी के जातकों की धार्मिक गति वीदियों में रुची पैदा होगी कारियों के बनने से प्रसंता होगी और उच्छादी कारियों से संपक बनेगा लाब की स्थिती बनेगी और धार में क्यात्रा भी हो सकती है विश्चिक राशी की जात्कों के लिए चंदरक्रहन विश्वास घात की स्थिती पैदा करेगा प्रियजनों से अनबन हो सकती है वाद विवाद की आशंका है व्यवसाय में अर्चना सकती है यात्रा असंतोष जनक रहेगी धनो राशी की जात्कों के लाब में कमी होगी जोखिम से नुकसान होगा विश्वास घात की आशंका रहेगी एकागरता का अभाव रहेगा जिससे मानसिक अशांती रहेगी यात्रा से हानी हो सकती है मकर राशी के जात्कों पर चंद्रग्रहन विरोधी प्रभाव डालेगा लाभारजन का मार्क अवरुध होगा राश की अपक्ष से कष्ट मिलेगा और कारिश शम्दा में कमी आएगी धनागम में बादा होगी जिससे मनोबल में कमी आएगी कुमराशी के जात्कों के लिए ये चंद्रग्रहन काफी फलदाई साबित होने वाला है कारियर प्रगती पर होगा दामपध्य जीवन में सुख और शांती बनी रहेगी धन संचे में रूची लेंगे और आनन की अनुभूती होगी भौतिक शम्दा का विकास और हर्ष भी प्राप्थ होगा मीन राशी के जात्कों के लिए ये चंद्रग्रहन रतिष्ठा का आघात करेगा क्रोध की अधिक्ता होगी दुरगटना की संभावना बनी रहेगी धन का अभाव रहेगा विश्वास घात की आशंका है और व्यर्थ का ब्रह्मन हो सकता है दोस्तों ये थे बारा राश्यों के बारे में आपकी इस बारे में क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आपकी न्यूस पसंदाई तो लाइक और शियर करें साथ ही चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें